हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. न्यूज़ आप लोगों के लिए देखेंगे October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है किंग ऑफ कप्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में आप एक काफ़ी लव, प्यार, मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि आप बहुत अपने लव को एक्सप्रेस कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिल्कुल भी नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। देखिए ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं एनर्जीज़ में कहीं एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। जो भी कर रहे हैं ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, या तो बहुत ज़्यादा ही लव एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर you know आप बिल्कुल भी नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। But definitely king of cups का कार्ड कहता है कि आप महसूस तो कर रहे हैं उनके लिए प्यार मोहब्बत। और डीपर लेवल के लिए मैनिपुलेशन का card head games are for children की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए नटशेल में ये कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके से आप चीज़ों को मैनिपुलेट भी कर रहे हैं। अब इस चीज़ को सुन के आप थोड़े से ऑफेंसिव ना हो। कुछ लियोस के लिए लिटरली हो सकता है कि आप बहुत हेल्दी you know manipulation कर रहे हैं। अब हेल्दी मैनिपुलेशन का मतलब ये होता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई सीधे तरीके से तो चीज़ें होंगी नहीं, थोड़ा सा टेढ़े तरीके से करना पड़ेगा। आपकी इंटेंशंस, मोटिव्स बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन कहीं आपको थोड़ा सा फिर से कहूँगी मैनिपुलेट करना पड़ रहा है, यानी कि टेढ़े तरीके से चीज़ों को डील करना पड़ रहा है। और कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि आपके इंटेंशंस, मोटिव्स भी ठीक नहीं हैं और आप अपने Partner को मैनिपुलेट कर रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है लियोज आप खुद को मैनिपुलेट कर रहे हैं। जब हमारे मन में Partner के लिए बहुत प्यार होता है और सामने से हमें उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा होता है तो हमारा माइंड हमें ही मैनिपुलेट करने लगता है, Partner को जस्टिफाई करने लगता है और फिर हम इसी ट्रैप में फंस जाते हैं। तो फिर से क्लियर कर दूं, कुछ लियोज के लिए हो सकता है कि आप Partner को मैनिपुलेट कर रहे हैं, कुछ लियोज के लिए हो सकता है आपका माइंड आपको ही मैनिपुलेट कर रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी मैनिपुलेशन है वो बहुत ही हेल्दी है, यानी कि आपके मोटिव्स, इंटेंशंस ठीक हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके you know intentions, motives इतने ठीक नहीं हैं।
जो भी हो, डीपर लेवल के लिए I am sorry का कार्ड कहता है कुछ चीज़ों को लेकर आप थोड़ा सा सॉरी फील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को रिग्रेट कर रहे हैं, आप फिर से मैं कहूँगी सॉरी फील कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए the emperor reverse and the hierophant reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप Partner को इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, यानी कि आप Partner को नहीं सामने से सॉरी बोलते हुए दिख रहे हैं। फिर से क्लियर कर दूं, मन ही मन आपको कोई चीज़ बुरी लग रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी गलती है, आप रिग्रेट कर रहे हैं, लेकिन उसको Partner के सामने एक्सेप्ट करते हुए, एडमिट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड होते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग होते हुए दिख रहे हैं, या फिर पीछे ऐसी एनर्जीज थी और कहीं अक्टूबर मंथ में आप इन्हीं एनर्जीज को चेक करके करेक्ट करना चाह रहे हैं। और कहीं मिड अक्टूबर में या तो आप बहुत एग्रेसिव हो रहे हैं या फिर you know आप ऐसी एनर्जीज में हैं लेकिन इस चीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं। एंड कहीं फिर से मैं कहूँगी एंड अक्टूबर के लिए काफ़ी ज़्यादा स्टबन, ज़िद्दी किसी चीज़ को लेकर होते हुए दिख रहे हैं, रिजिड फिक्सेटेड होते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए पिकी का कार्ड कहता है कि आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए, एडजस्टमेंट्स करने के लिए रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत चूज़ी हो रहे हैं, बहुत सिलेक्टिव हो रहे हैं चीज़ों को लेके। एंड अब देखते हैं लियोस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे ten of cups and narcissist के कार्ड्स हैं। तो कहीं देखिए बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, आपके साथ फ्यूचर चाहते हैं, आपके साथ फैमिली चाहते हैं, आपका साथ हमेशा हमेशा के लिए चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए चाहते हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए नार्सिस्ट का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। या तो उनको ऐसे लग रहा है कि आपकी नार्सिस्ट वाली क्वालिटीज़ हैं, आप बहुत सेल्फ सेंटर्ड हैं, आप सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और इसीलिए देखिए शायद इस Relationship में थोड़ा प्रैक्टिकल, थोड़ा रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। यानी कि उनके मन में बहुत लव, प्यार, मोहब्बत तो है, लेकिन उस तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, थोड़ा प्रैक्टिकल हो रहे हैं, थोड़ा सा रियलिस्टिक होना चाह रहे हैं। और कुछ लियोस के Partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं कि आपके साथ फ्यूचर तो चाह रहे हैं, आपके साथ टुगेदरनेस हमेशा के लिए तो चाह रहे हैं, मैरिज, लिव इन तो चाह रहे हैं, लेकिन कहीं मन ही मन के लिए काफ़ी सेल्फ सेंटर्ड हैं, सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं। एंड जो भी हो, कहीं मिड अक्टूबर के लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है थोड़े प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील कर रहे हैं। उनको ऐसे लग रहा है कि कोई तो अनफिनिश्ड बिजनेस आपके और उनके बीच में है, यानी कि कुछ चीज़ें अधूरी रह गई, कुछ चीज़ों को लेकर क्लोजर नहीं मिला और कहीं you know बहुत ही फिर से मैं कहूँगी बेबी स्टेप्स इस Relationship के लिए लेते हुए दिख रहे हैं, फुल फ्लेजेडली नहीं आ रहे हैं, कहीं थोड़ा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और यहाँ पे the feel of the wheel of fortune reverse and the chase के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन उनकी एनर्जीज रह सकती हैं और ये खासकर एंड अक्टूबर में ज़्यादा आप महसूस करेंगे, जहाँ पर कभी तो you know पूरी तरीके से इस Relationship में आ जाते हैं, आपको चेज़ करते हैं, आपको कन्विंस करते हैं, आपको परस्यू करते हैं, लेकिन कभी एकदम से गायब हो जाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी up and down, in and out वाली एनर्जीज उनकी तरफ से रह सकती हैं। और अब देखते हैं लियोस की अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज को कंफर्म करता है। बहुत ज़्यादा up and down, again in and out वाली एनर्जीज कहीं अक्टूबर स्टार्टिंग में ही रहती हुई दिख रही हैं। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ना तो पूरी तरीके से इस Relationship में आ रहे हैं और ना ही पूरी तरीके से इस Relationship से जा रहे हैं। और देखिए इसके लिए सब लियोज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पर false promises, one night stand के कार्ड्स कहते हैं शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। फिर से कहूँगी मेजर ट्रस्ट इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। या तो आपने लियोज अपने Partner को फॉल्स प्रोमिसेस करे या फिर आपके Partner ने आपको फॉल्स प्रोमिसेस करे, यानी कि वादा तो किया, प्रॉमिस तो किया, लेकिन उसको निभाया नहीं। और वन नाइट स्टैंड का कार्ड कहता है कहीं फिजिकल इंटीमेसी भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की you know किसी और बंदे से हुई, यानी कि Partner के अलावा किसी और से हुई, या फिर you know आप दोनों के बीच में ये वन नाइट स्टैंड वाली स्टोरी चल रही है। और यहाँ पे हम वन नाइट स्टैंड को लिटरली वन नाइट स्टैंड नहीं लेंगे। कभी-कभी होता है ना कि हम सामने वाले से या फिर मैं कहूँगी Partner से नाराज़ होते हैं और हम उस फेज़ में होते हैं जहाँ पर ना तो हमारा ब्रेकअप हो गया है और ना ही हम पूरे तरीके से Relationship में हैं। तो जब मिलते हैं बड़ी अच्छी बातचीत होती है, कुछ गिले शिकवे भी होते हैं, फिजिकल इंटीमेसी भी होती है, लेकिन हम बहुत श्योर नहीं होते हैं या Partner बहुत श्योर नहीं होते हैं, तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। एंड थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं मिड अक्टूबर के लिए आप दोनों ही फ्यूचर को लेकर थोड़े से कंसर्न रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि फ्यूचर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। जो भी अभी हो रहा है वो कहीं आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट, इतना अहम नहीं रह रहा है। लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं, अगेन कहूँगी फ्यूचर से रिलेटेड गोल्स बनाना चाह रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी आ, सब लियोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship में फ्यूचर चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है क्योंकि ट्रस्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर कैसे पॉसिबल होगा, फ्यूचर में कैसे साथ रहेंगे, क्या you know रहेगा, इस तरीके से ही अगर चीज़ें चलती रहीं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी five of wands and liking photos के कार्ड्स कह रहे हैं कि एक दूसरे के लिए मन में बहुत ज़्यादा प्यार है, मोहब्बत है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहता हुआ दिख रहा है, इश्यूज मसले होते हुए दिख रहे हैं, कहीं आर्ग्यूमेंट्स होते हुए दिख रहे हैं, एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। हालांकि देखिए ये माइनर आर्काना का कार्ड है तो बहुत कोई मेजर इश्यूज मसले कॉन्फ्लिक्ट नहीं रहेगी, लेकिन छोटे-छोटे से इश्यूज मसले, फिर से मैं कहूँगी कॉन्फ्लिक्ट्स या फिर आर्ग्यूमेंट या difference of opinion end October में या अक्टूबर मंथ में आप दोनों के बीच में रह सकता है। तो देखिए कुछ भी मेजर ऐसे तो ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन ये छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं और टैरो गाइडेंस के लिए होता है। तो मैं आपको यही कहूँगी लियोस कि इस रीडिंग से आप गाइडेंस ले कैसे चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, अपनी लाइफ में you know चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं, उस पर फोकस करें। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।